चलिए दोस्तों स्वागत है आप सभी को इस पाक्स एकाड़मी की इस यूट्यूब चैनल पे तुhr तो हमने पढ़ लिए है universe के बारे हम पढ़ लिये हैं हखाफलकसा उसके पोरे constitution के बारे में किस तरह से वह बना हुआ है और उसमें जो भी अपका उसका planets plus stars उनके बारे में हम थोड़ा थोड़ा से जाना है अभी उनका थोड़ाइव में हम लोग चालते हैं और इसले ये सब के बारे में जानते हैं तो आज specially हम लोग पढ़ेंगे members of the solar system means आपका घर में इससे सदस्या रहते हैं solar system में कौन-कौन से उनके सदस्या है सन से अपना पृत्वी सन के सामने कुछ नहीं है किःत्वी साइज उतना है अगर ऊपनी सी दॉत्वी साइज उतना है कितना बड़ा बन जाएगा उतना बड़ा है सन और वो सबसे हमारा सबसे नजदी की स्टार हमारा सन है ultimate source of energy है वहां से ही सब energy अपना आता है solar system से ठीक है diameter अगर देखा जाए तो 14,000,000 km है और क्या चीज़ से बना हुआ है सन क्या सन में भी हम लोग जैसे अर्थ में जैसे हमारा iron निकल यह सब चीज़ है constraint of earth है देखेंगे वह हम लोग भाग में तो क्या सन भी उसी तरह को को दातों से बना है तो नहीं सन क्या है gases generally gases ही है उसमें 71% hydrogen है 26.5% helium है and 2.5% other elements है तो उसका अगरा state देखे तो वह अंदर में bulky type का नहीं but हम लोग imagine कर सकते हैं कि उसके बाहर जितने gases है वो सबस्यादा important है hydrogen and helium से sun generally बना हुआ है अभी है hydrogen and helium are main gases present in the sun यह हम पढ़ लिये है sun के अंदर जो hydrogen जैता है वो helium में convert हो जाता है nuclear fusion process से fusion मतलब दोस्तो हमको पता है अगर हम लोग helium का देखे तो इसका atomic number कितना है तो प्रियरिक्टेबल में है इसका 2 है और hydrogen का atomic number कितना है इसका atomic number 1 है तो अगर एक hydrogen और दूसरा hydrogen वो लोग मिलते हैं मिलने के बाद क्या करेंगे यह लंग helium बन जाता है ठीक है hydrogen and hydrogen combined to form helium by nuclear fusion releasing a tremendous amount of heat and energy तो जब भी यह combine होता है जब भी nuclear fusion होता है तो fusion की प्रक्रिया से यह बहुत जादा heat और light देते हैं इसलिए sun का surface temperature है वो about 6000 degree Celsius है और अगर उसका सेंटर का temperature देखे तो 150,000,000,000 degree Celsius है ठीक है तो इस तरह सब सोच सकता है कि sun का temperature है वो कितना जादा है 6000 degree Celsius एक तो वो कहा हो गया और उसका सेंटर में 150,000,000,000 degree Celsius यह कितनी जादा है ठीक है और signing जो हम जो sun को देखते हैं जो उसका चमकता हुआ जो सूराज है उसको जो देखते हैं वो फोटो स्फियर कहेंगे generally ठीक है और वो डिस्क जैसे दिखते है डिस्क जादा गोल प्लेट जैसे ठीक है और अगर हम देखें तो sun का यह कोर है तो यह सब क्या करते हैं कि एक एक मॉलिकूल से दो मॉलिकूल्स बनेंगे इसको इसको क्या कहेंगे एक से दो बनना फिर फिर इससे फिल दो हो अना इसको कहा जाएगा यह है दोस्तों fusion फिजन ठीक है और यह है fusion fusion ठीक है तो fusion में देंस का fusion रहता है न मिंस mix को करना बहुत सारे देंस को एक सब दिखाना उसको fusion कहा जाता है देंस का तो उसी तरह से nuclear fusion आप याद रख सकते है shining surface of the sun is called photosphere और यह disc की तरह दिखता है acts the source of energy energy का source photosphere ही है क्योंकि वो बाहर में ही हम लोग का जो nuclear fusion है वो प्रोसेस होता है outer layer of sun's atmosphere is made of thin hot gas तो जो outer layer है अगर sun का उसको corona कहा गिर है ठीक हो बहुत thin layer of gases से बना हुआ है और corona normally आँखों से नहीं भी जिबल होता है बड़ तभी हम लोग उसको देख पाएंगे जब माल लीजे solar eclipse हुआ है जब solar eclipse यानि studio grand job होता है तो आप देख सकते हैं कि पूरा सूरज पूरा black हुआ था बड़ साइड में उसका हलका सा परदाट एक बहुत कम प्रत्थीन layer of light दिखता है उसको कहा गया है corona और उसको एक special solar telescope कोरोना ग्राफ से भी आप देख सकते हैं यह तो उसको total eclipse में देख सकते हैं या फिर एक solar telescope रहता है corona ग्राफ उससे आप sun का corona को देख सकते हैं planets travel with the sun through millions of stars in our galaxy at speed of 70,000 km per hour यह ज़र भी नहीं है sun क्या है sun 1500 million km हमसे दूर है earth से एर्थ से कितना दूर है दूस्तो 150 million km और light का speed कितना है light का speed है 3 into 10 to the power 8 meter per second जिस्ट काम लोग लिख सकते है 3 into 10 to the power 6 km per second ठीक है 3 into 10 to the power 5 km per second ठीक है 3 into 10 to the power 5 km per second ठीक है तो 3 into 10 to the power 8 meter per second है यह light का speed है 3 into 10 to the power 8 meter per second तो इसको इसमें कैसे convert करना है 1 km is equal to 1000 meter हमको पता है ठीक है इसका मतल़ है 10 to the power 3 meter तो 10 to the power 3 meter हो गया तो 3 into 10 to the power 8 अगर divided by 10 to the power 3 कर देना तो यह हो जागा 3 into 10 to the power 5 km per second तो यही है इसका formula जिस तरह से लिखा गया है तो light को अगर धर्ती पे आना है सूरज का light अगर धर्ती पे आना है तो उसको साड़े 8 minutes से लगता है 8.5 minutes इतना fast light होने के बावजूद इतना fast speed होने के बावजूद उसको 8.5 minutes लगता है कि वो धर्ती के surface में पहुँच पाए इससे हम जान सकते हैं कि sun जो है इतना ज्यादा दूर होगा तो इतना दूर है इतना time लगता है चलिए अभी planets के बारे में दिखते है planets opaque bodies है with continuously revolved around and are lighted by sun तो अपने प्लानेट से अपने द्रहा है जितने सारे वो क्या है वो opaque bodies opaque means जो कि पारदर्शी ना हो ठीक है जो transparent ना हो उसको opaque कहा गया है जो कि solid body से कुछ बना हुआ हो और यह continuously sun के चारों और घुमते रहते हैं इनका जो light हमें दीखता है जो दीखता है कि sun का temple जो दीखता है कि Venus Mars जो दीखते है colors अभी कबार अगर देखे universe का कोई कोई भी आप YouTube का video कोई देख ले तो उनका color दीखता है और इसी light से चमकते हैं अगर देखे तो total 8 planets से solar system में नवा प्लानेट जो है वो recently discover किया गया है नाशा और इसका कोई पता पता नहीं है ठीक है तो sequence of planets अगर हम देखे हैं तो sun से पहले सबसे स्टार्ट होता है Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto Pluto जो था हमारे बाद में बट Pluto को अभी काट दिया गया है Pluto अभी नहीं है ठीक है सबसे बड़ा से छोटा है जुपीटर सबसे बड़ा है दोस्तों Jupiter के बाद Saturn सबसे बड़ा है Saturn के बाद Uranus, Uranus के बाद Neptune तो इसको याद रखने का यही तरीका है कि आप Jupiter के यहां से काट लीजे Jupiter के बाद जितना चारों प्लानेट जा रहा है वह बड़ा से छोटा है Jupiter सबसे बड़ा Saturn सबसे चोटन उसकी सेकेंड Uranus सेकेंड थर्ड नेप्चुन फोर्थ जीखिया इन अर्थ, अर्थ, वैनस, मार्स, मर्कुरी तो डोस्तों देखें नप्चुन के बाद trials प्लूट्डू आता है तो उसके बाद अर्थ का इन मर्क्री मर्कुरी है temple मेर्कुरी से स्बसे बड़ा प्लाने को मर्कुरी सबसे छोटा離枠 है Cость clarity classification planetsographic क्योंकि उनके कुछ फीचर तक फिचर हैं इसे ही फिचर से हम अनकी प्छिछा ए फीचर प्लानेंट प्टमुट मतलब जो कि आया है। से इसमें Rocks को मिलते हैं Rocks कौन Kौन सा में मिलेगा योaire Mont charges यह किसमें आएंगे यह आएंगे अपका terrestrial planets में और Jovian planets में कौन से आएंगे Jovian Jupiter से start करेंगे Jupiter Saturn Uranus Neptune ठीक है तो यह सब अपना Jovian planets है क्योंकि यह gaseous से बने वे हैं यह gas का giants है ठीक है तो four planets nearest to sun सबसे nearest planet अगर हम लोग देखे तो Mercury Venus Earth Mars जो है यह terrestrial planet है क्योंकि इनका जो structure है similar to Earth है बट अगर उसी प्रकार हम देखे जुपिटर से अटन यूरान सा Neptune को तो यह Jovian planets है तो planets को classify किया हो गया है और भी दो प्रकार से एक को inner group and outer planet भी कहा जाता है inner planet में यह जो भी terrestrial planet है यह याद रख लेंजिए जो भी terrestrial planet है जो कि Earth लाग दिखते है उनको inner planet कहा गया है और जो कि Jovian planets है और gracious लाग जो planets है इनको outer planet कहा गया है तो Mercury Venus Earth Mars terrestrial planet है Jupiter Saturn Uranus Neptune यह outer planet है inner planet Sun के नियरा रहा हमको यह चीज़ पता है कि Mercury से ही Mercury के सबसे नजदिक Sun है ठीक है उसके बाद अगर हम दिर दूर जाएंगे तो जो Jovian planets से उनसे सद्ध दूर है क्योंकि Sun बीचो बीच है ठीक है ना उसके बाद Mercury Venus Earth Mars Jupiter Saturn Uranus Neptune यह जो है उसके बाद चलिए they are made up of dense metallic material क्योंकि यह rocky है यह पत्थरी है तो इससे हम लोग जान सकते है कि इनका बहुत high density का material होगा iron होगा nickel होगा यह सब चीज़ उसमें मिल जाएंगे आपको पट Jovian planets और outer planets जो है क्योंकि outer planets तो Jovian planets जो है जो है तो वह hot gases से बना हुआ है जनरली hydrogen and helium से ठीक है और यह rocky है अगर कोई चीज मालने जाए कि भारी भरकम होगा तो वह जब रोल करेगा वह स्पीड से रोल करेगा तो यह फास्टर घूमते है बट shorter period of revolution है इनका outer period of revolution यह चीज़ आपको हम समझाते हैं देखिए एक sun है sun की इर्द इर्द घुमने एक बार मालने जहें कि एक जगह से घुम करके वह फिर सी इस पोजिशन में आने के लिए यहां से घुम करके फिर यहां आपको return आने के लिए इसको one revolution कहा गया है बट क्योंकि हमारे यह जो planets है भले यह Mercury हो Venus हो Earth हो तो देखिए Earth है Mars है और उसके दूर दूर है Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune तो अगर आप यह चार planets को देखेंगे अगर आप यह चार planets को देखेंगे इनको कितना time लगए यह तो Sun के पास ही है यह तो तुरंद घुम के चले आएगा इसे यह भी तुरंद घुम के चले आएगा यह आपका stadium है एड़ स्टेडियम के पास यह आपका एक आग है तिक आग मुझे साधी कर रहा है जो साधी करते है वो आग के इरदी-इरद घुमते हैं ठीक है उनको घुमना और चारों और घुमने में दोनों में अंतर मिलेगा मिलेगा इन दोस्तों तो यह लोग जल्दी टाइम भी लग जागा ठीक है तो जो भी है जो अपार्ट तो चिमकि यह लोग का जो ऑर्बीट है बहुत ज्यादा बहुत बढ़ा है इसलिए उनको घुमने में revolution करने में time कम लगता है जस्ट यही चीज यहां पर दिया गया है दोस्तों अगर हम लोग देखे तो यही ची यह थीन रोकी क्रश्ट प्रेदेंसका तो प्रश्ट मतला आइरें उर्म और मैंगनेशियम से बना हुँ रहता है यह द देखे ने पहाड पर वज्यों मिलेंगे उसके वह पहाड तो वह वला इरिया में बड़ा हो गया अगर हम देखे टोटल कंपरिजन के हिसाब से अर्थ का अंदर का तो क्रश्ट सबसे पतला है है तो गश्ट जो रहता है थीर रॉक ही राता है मगर यह जोवेन Сам आउट्र प्लानेट्स है इसका इसका मैंनल जो है यह और उस में इंड़ोगüzik सिस्टमиться अनस इसी तरह से Neptune में भी आपको ring मिल जाएगा, Uranus में भी ring मिल जाएगा, इसका thin atmosphere है, inner planets का thin atmosphere है, और बहुत कम natural satellite रहता है, या फिर satellite नहीं ही रहता है, नहीं के बराबर, but outer planets में क्या है, इन में बहुत सारा satellites रहता है, ठीक है, चलिए, अभी हम लोग पढ़ दिया है inner planets and outer planets, तो सबसे पहला inner planets से में श्टार्ट करते हैं, जो कि है अपना Mercury, Mercury का अगर हम देखें, तो वो सबसे नजदीक रहता है sun का, और सबसे ज़्यादा गरम रहता है, इसमें waterline का संभावना ही नहीं है, भली थोड़ा सब हैपर रह जाए, बट water इसमें है ही नहीं, क्यों नहीं है, क सूरज के जितने पास अब रहेंगे, सब gases उर जाएगा, और खाली कुछ भी नहीं मिलेगा, बस पत्थर-पत्थर मिलेगा, वो भी पुरा hot गरम जगा, इसलिए यहाँ पर कोई जीवन नहीं है, life building blocks of life भी नहीं है, Mercury का अगर हम देखें, तो पर प्रोटेक्टिव ग्लैंक सेकेंड प्लानेट है, और सन की दूरी के हिसाब सेकेंड प्लानेट है, तो यह अर्थ का नियरेस्ट है, और इस सबसे जाएदा चमकता है, तो वीनस जो है, इसको आप साम में भी देख सकते हैं, इसको इसलिए इवनिंग स्टार कहा गया है, और इसको सुभा भी आप माल लिजे कि यह प्लानेट है, तो अगर आपका प्लानेट को घेर करके बहुत बड़ा क्लाउड रख दिया है, जो कि वील करें, कुछ चीच को छुपा करें, कुछ चीच को कवर करें, रखा हुआ है, उसको कहा जाता है भाइल प्लानेट, ठीक है ना, तो यह गिरावा इ लाइक यूरानेस, ठीक है, तो यूरानेस और वीनस जो है, यह क्या करता है, यह clockwise रोटेट करता है, बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तों, हमारा और सारी इतने प्लानेट्स है, वो कैसे रोटेट करता है, एंटी-क्लोक्वाइज, ठीक है, बट वीनस clockwise मतलब घड़ी की डा जाएगा, तो is the hottest planet of our solar system due to its file of cloud, even hotter than mercury, वैनस जो है, सबसे गरम प्लानेट है, क्योंकि उसका जो cloud है, clouds उसका temperature को बाहर ही नहीं आने देता है, तो इसलिए वीनस क्या है, वो hottest planet बन गया है, ठीक है, तो धर्ती का जो temperature है, वो काफी ज़्यादा है, इसमें वार्टर नहीं है, और नहीं इसमें oxygen sufficient मातरा में है, अर्थ अगर हम देखें, यह हमारे लगों जाता जरूरी बन जाता है, क्योंकि इसी planet में हम रहते है, तो अर्थ जो है largest planet है, इनर planet का, ठीक है, तो इनर planet में हम दो देख लिए अर्थ का, अर्थ के बाद कौन है, वीनस के बाद कौन है, वी वीनस से चोटा है, मार्स, मार्स से चोटा है, मर्क्यूरी, ठीक है, तो मर्क्यूरी सबसे small है, तो यह हम लोग देख लिए कि, इनर planet का सबसे largest planet है, अर्थ का जो axis है, वो 23 and half degree tilted है, and makes 66 and half degree angle, तो अगर अर्थ का अगर हम axis देखें, यह अर्थ माल लिजए अर्थ है, और यह इसका 90 degree है, तो अर्थ क्या है, इसका axis ही है, वो इस तरह से rotation करता है, यह घुमता है, सारे planet जासे इस तरह से गोल गोल घुम रहे, यह थोड़ा से इस तरह का घुमता है, यूँकि इसका जो axis है, 23.5 degree tilted है, 23.5 degree tilted है, ठीक है, तो इसलिए जो है poles में, धूप, धूप माल ले और 66.5 degree वो बनाता है equator के हिसाब से, जो original rotation का axis है, 90 degree के हिसाब से, तो it takes 23 hours and 56 minutes to rotate on its axis, तो 4.01 seconds, 23 hours and 56 minutes, इसलिए के वज़े से क्या होता है, एक दिन अपना extra आता है, हम लोग 24-24 गंटा मान लेता है, अपना दीन का, बट वो 24 गंटा नहीं रहता है, ठीक है, तो टोटल अग हम देखें तो अपना revolution के लिए, मिन्स एक बार sun की और से अपना orbit का, एक position से दूसरा position के, दूसरा position में आने के लिए, अर्थ को 365 days, 5 hours, 48 minutes लगता है, तो यही जो 5 hours, 48 minutes होते हैं, यह अगर हम लोग 5 hours, 48 minutes को, अगर आप कहीं न कहीं, 4 भार गुना कर दें, यह आपका हो तो कहीं न कहीं, इसको 24 hours के हिसाब से मान ले जाता है, तो 24 hours अपना एक दीन हो जाता है, और यह दीन किसमें जोड़ते जाता है, February 29, February leap year का, तो it takes 365 days, 5 hours, 48 minutes, अर्थ जो है उसको watery planet कहा गया है, और blue planet भी कहा गया है, क्योंकि इसमें बहुत जादा पानी है, अर्थ का अगर जादा quantity में oxygen है, और यह life को support करता है, अर्थ में और भी सब essential element है, जैसे की carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, तो यह सब चीजों से क्या होता है, यह सब चीजों से hydrocarbon बनता है, और hydrocarbon से अतना body बनता है, जो भी है, छोटा-छोटा कोजी का है, जो cells है, वो भी बहुत generally in most cases, hydrocarbon से ही बनते है, अर्थ जो है, वो nie जब थब थंड़ा है, और ज रहना, तो यह और ज धर धंड़ा है, तो यह गौलडी लोग जोन कहा गया है, जोन हemi है कि यहाब एपिटेबल जोरस ऐस्टम पी, जहां पर thank you, hebat लोक कर सकता है, सारे गास्गा सारे aliments यह तो यह यह life sustain कर पाएगा, इसनिए गोल्डी लॉक को कैसे आतन करेंगी सोलना का अम लगा सकता जहां पर आपको लगे की सब शेफ हो, अगर आपको पता चले कि आपका घर बाहर अट भाहर सोलई खड़ा आपे सोना का अम लगा लुप जाको सोना का तला कोई ले जाएगा तो इसी तरह का Goldy Lock Zone है कि यहाँ पे एक Habitable Zone है यहाँ पे Life Sustain कर सकते हैं यहाँ पे रह सकते हैं इसलिए Goldy Lock Zone कहा गया है अर्थ में काफी ज़्यादा पानी है Lakes, Rivers, Oceans में तो इसमें भी Life Survival हो सकता है अर्थ में Oxygen भी है उसका Atmosphere में इसलिए इसमें यह Oxygen से हम लोग सांस ले सकता है अर्थ का अगर हम देखे तो उसका एक Protective Blanket है जिसको Ozen Layer कहा गया है ठीक है, एंड यह क्या करता है हमें Harmful Ultra Violet Radiation जो रहता है Sun का उससे बचाता है बट कहीं न कहीं Ozen Layer के बारे में हम अगर पढ़ते रहते है तो कहीं Ozen Layer में Hole हो जाता है ठीक है, Ozen Hole जिसको कहा गया है तो उसमें से UV Radiation कुछ-कुछ आता है बट अभी के लिए हम लोग इसको छोड़ते हैं अभी के लिए जितना दिया गया में उतना ही पढ़ेंगे Moon, Moon क्या है? वो सैचलाइट है अर्थ का और Moon का डायमीटर है 3475 km उसका circumference 10864 तो डायमीटर और circumference में क्या है दोसको डायमीटर आपका यह है, यह अगर आपका बॉल है ना तो बॉल का एक साइड से दूसरा साइड यह जो है, यह आपका डायमीटर है अगर आप उसको बॉल को बीच से काट दे उसका एक सेंटर पॉइंट मार करें और आप देखें कि उसका एक साइड से दूसरा साइड तक अन दी सेंटर, सेंटर में ही वो होना चाहिए यह नहीं कि आप यह जगह में देखना है सेंटर में अगर उसका डिस्टन्स देखें इसको डायमीटर का गया और सरकंफरेंस मिन्स बॉल का आप एक पॉइंट से स्टार्ट करिए और उसको एक रसी से ले करके फिर उसी पॉइंट मागे खतम करिए वो उसका circumference होता है उसका चारो और का ठीक है और moon का भी एक elliptical orbit है तो यह एक important question है moon का orbit circular है या elliptical है तो मतलब जो earth है earth के side में जो moon भी घूम रहा है मिल्स moon तो जो रहेगा उसका जो orbit है वो जो घूम रहा है उसका orbit भी elliptical है सरकल नहीं है चेपटा है अगर आप उपर से देखे तो कहीं इस तरका है वो ठीक है और यह हमारा earth है और यह अपना moon है maximum distance जो कहा गया है moon का earth से उसको epoxy कहा गया है ठीक है equinox, perinox हम लोग वो सब पढ़ेंगे बात में और minimum distance जो उसको parisi कहा गया है तो maximum distance earth से वो कितना होता है 4,6,000 km रखता है minimum distance मतलब यह जग में minimum distance आएगा है और यह जग में maximum distance आएगा ठीक है तो उसको 364,000 km है अपका सबसे minimum distance moon टोटल 27 days, 7 hours and 43 minutes लगाता है रोटेट करने के लिए अपना axis में ठीक है 27 and a half days इसको consider कर दिया गया है इसको कहा गया है sideral month और approximately उसी time लगबग उसी time में हमारा earth भी क्या होता है एक revolution कर लेता है same period of time it takes to revolve around the earth तो क्या है ना कि मालनी जी कि यह आपका earth है यह आपका earth है moon क्या करता है? moon घूम रहा है इस तरह से यह अपना rotation कर रहा है plus वो rotation घूमते घूमते वो इस जगह में भी घूम रहा है earth के चारों और तो अगर आप देखे तो यह इसी तरह से वो धीरे-दीर घूम रहा है घूमते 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 वो लाश्ट में फिर यहां पर पहुंचता है और earth भी अगर देखे तो earth में जो लोग है वो क्योंकि यह घूम रहा है तो earth का इसी portion यह उसी speed में घूम रहा है जिसी speed में आपका revolution भी वो कर रहा है तो इसलिए earth का जो लोग है क्योंकि यह 4 और घूम रहा है तो earth का जो लोग बस एक ही side moon का देख पाता है ठीक है तो इसलिए एक दूसरा side का moon है वो हम कभी नहीं देख पाए आज तक ठीक है जो जहां पर इसको dark side कहा जाता है यह side moon का हम आज तक नहीं देख पाए है because इसका जो rotation and revolution time है दोनों एक ही है moon का ठीक है ना तो इसमें यही कहा गया है moon को अपना axis में rotate होने के लिए 27 and half days लगता है जिसको sidral month कहा गया है और उसको revolution करने में भी earth की चारव और घुमने में भी उसको लग बग उसी time लगता है तो moon का revolution जो है sun के सिनोडिक मन्त कहा गया है तो sun के हिसाब से moon का revolution है वो कहा गया है synodic month and sidral month उतना खास exam मैंने ही पुछा गया है अभी तर् only 59% of total surface of moon is visible from earth तो यह हम अभी पढ़े है कि 59% of total surface of moon ही बस visible है earth से bright part of moon is called is full of mountains dark precious low lying plains तो हम जो भी देखते है moon में एक कुछ-कुछ चमकता हुआ पूरा दिख रहा है कभी चोटा-चोटा से उसमें गढ़ा दिखता है black black दखता है था बाता वो सब black black है वो सब plains है उसमें क्योंकि mountains जो है वो सूरज का किरन ही पकड़ लेते हैं but mountains को छाव आता है वो पहुत जाता है आपका plains में तो इसी दी इसको कहा गया है तो जो भी चमकतावा पार्ट है वो moons का mountains है and जो भी low-lying plain patches है वो plains है dark patches sea of tranquility sea of tranquility made of plain of dust particles on the rear side of moon which always remains dark तो एक ऐसा part है moon का जिसको हम कभी नहीं देख पाया और उसमें सूरज का रोशनी नहीं पहुँच पाया है तो वो dark side कहा गया है ठीक है na moon का और वो sea of tranquility sea of tranquility moon में है वो उसमें खाली plains plains है means plain jameen है उसमें plain jameen है यह हलका अशा उलबरावा but normally जहाप हम लोग घर और बनाता है वो plain jameen में ही बनाता है हम लोग कभी पहाड के उपर घर उतना ज्यादा नहीं बनाता है maximum लोग और जिसका जो पहाड़ी एरिया में लहता है वो उनको तो वहाँ बनाना पड़ेगा कोई option नहीं अब लोग plain jameen प्रीफर करते है तो sea of tranquility जो है समंदर कहा गया है वो क्या है dust particles का dust particles से भरावा dark side of moon में है highest mountain moon में उसको liability mountain कहा गया है जिसका height 10660 meter high है ठीक है तो इसको आप imagine करते हैं कि माउंट Everest से भी highest है ठीक माउंट Everest से भी highest है मून का कोई atmosphere नहीं है ना उसका light है ना उसका sound है वो जो light मिलता है वो उसको sun से ही मिलता है temperature day time में 100 degree का सबस पहुन जाता है और night में यह minus 180 degree Celsius तक temperature पहुँचाता है means day time में बहुत जाता गर्मी and night time में बहुत ठंदा light अगर देखे तो moon को पहुचने में 1.3 seconds लगता है 1.3 seconds लगता है moon का light earth में पहुचने के लिए और moon का अगर हम लोग size देखे size of moon देखे दोस्तों की 8.5 8.5 minutes हमको लगता है sun का light पहुचने में 1.3 seconds लगता है moon का light पहुचने में तो sun का light कही न कहीं moon के आ रहा है then moon से हम लोग को यह distance को cover करता है 1.3 seconds लगता है moon का size earth से 1 by 4th means earth का एक चौतह भाग है size gravitational moon gravitational pool जो है वो 1 by 6 सीखता परत है earth का gravitational pool हमारा 9.8 meter per second इसका 1 by 6 अगर divide कर दे तो इसका gravitational pool इतना आएगा ठीक है तो 1 by 6 moon में आप देखे होंगे astronaut को वो लोग अथा से नहीं चल पाते है वो लोग तो जंप करते रहते हैं क्योंकि वो एरिया में जरूरी है वहां पर gravitational pool बहुत कम है moon का surface देखे तो इसमें silicon, iron, magnesium इसमें elements पाया गया है study of moon is called selenology moon का पढ़ाई को selenology moon is also known as fossil planet तो moon को fossil planet भी कहा गया है थोड़ा थोड़ा सा है दोस्तो अभी हम अपना last inner planet में आ गया है जिसको Mars कहा जाएगा Mars जो है iron rich red soil है और उसका pink sky है Mars का, इसलिए Mars को red planet कहा गया है ठीक है iron rich red soil है लोहा से प्रभरा हुआ और pink sky है उसका मालने जब माइन से रिया में गय हुए है तो आपका हर करब पस red dust मिलेगा इसी तरह का आपका pink sky है Mars में इसलिए उसको red planet भी कहा गया है लोहा के कारण phobies and demos है phobies and demos अपना Earth का satellite का नाम किया है Earth का satellite का नाम है moon Mars का satellite का नाम है phobies and demos चली हम लोग अभी आते है outer planet में Jupiter Jupiter जो है largest planet है और इसको winter planet भी कहा गया है क्योंकि इसका temperature है minus 148 degree Celsius तर पहुंच आता है Jupiter का हमारा moon का temperature minus 180 degree Celsius तर पहुंचता है यह moon का है यह planet का नहीं है तो सबसे ठंडा planet अगर कहा गया है minus 148 degree Celsius है तो इसको winter planet कहा गया है इसका एक satellite है जो की Ganymeda है Ganymeda जो है largest satellite है तो अच्छा चीज है जुपीटर के एक चीज कि जुपीटर एक largest planet भी है largest planet है पर सटलाइट जो है सटलाइट जो मून है इसको कहा गया है Ganymeda वह भी largest satellite है solar system का चलिए Saturn क्या है अपना second largest planet है और इसमें इसका concentric rings है यह ice और ice covered dust से बना हुआ है तो concentric rings कतले कि Saturn के चारो और गूंगते रहते हैं तो यह जो ring है यह जनरली ice से बना हुआ है और यह dust particle ice और dust particle से बना हुआ है और यह Saturn के चारो और घूंगते रहते हैं सटलाइट है प्लस Titan सटलाइट है सटलाइट है यानी मेड़ा क्या है सटलाइट है टाइटन वो सटलाइट है Uranus अगर हम देखे तो अर्थ से चार गुना बड़ा है और यह green color क्योंकि इसमें methane gas है इसमें methane gas है यह याद रतने के पॉइंट है तो Uranus का discovery 1781 में क्या गया था Sir William Hercal द्वारा पनेट है जिसको निटेकर द्वार पहली बार पिय्या है थीक है इसको क्यों देखा गया यह जेनली थोड़ा से बड़ा इसलिए इसको देखना त्ष्ञा था Uranus को सब से орटर देखा यह 3ड बिएस प्लानेट इसको भुआत थंड़ा और तो जितने भी आपका फीजिक्स का किताब उठा लेना तो आप उसका फॉर्मूला वोग देखेंगा तो यही सभा को मिले रहा आलफा, बीटा, गामा, बीटा, जीटा, बीटा, ठीक है तो जो भी है यह सारे आपका यूरानस के तेरा रिंग्स है यूरानस क्या है वो east to west रोटेट करता है अपना एक्सिस में which is opposite to other planets except Venus तो यह हम लोग पहले भी पढ़ लिया है Uranus and Venus दो छीज़, U,V ये क्या करता हैए ये East to west रोटेट करता है इन clockwise रोटेट करता है ठीक है तो East to West अलब सारी प्लानट क्या है West to East anticloakwise रोटेट करता है यह आपका सिम्बल है यह आपका clockwise का है यह आपका anticlockwise है ठीक है तो यह clockwise का है यह anticlockwise का है ठीक है east to west east to west rotate कर रहा है यह west to east axis of Uranus जो है वो has large inclination so that it appears to be lying down hence it bears the name a planet on its size तो जिस तर से हम देखे थे कि earth का जो axis है earth क्या करता है इस तरह का वो घूमता है ठीक है वो इसी तरह के घूमता है और उसका moment कहीं इस तरह से वो घूमते रहता है west to east इसी rotation में इस तरह से सिधा नहीं और कई तरह प्लानेट ऐसे हैं जो कि ऐसे घूमेंगे ठीक है बट इसका axis tilt है यहाँ पे 23.5 degree में इसी प्रकार जो है Uranus का जो अगर हम axis देखे तो Uranus का axis बहुत अगर चील जा लगबग इसी प्रकार ठीक है तो यह इस तरह से घूमता है लगेगा कि बॉल जो है वो रोल कर क्योंकि इसमें difference क्या है इसका जो largest large inclination है इसमें ठीक है न तो जो जुकाव एंगल है यह काफी ज्यादा है तो अब जुक सेकता है जो कि नॉर्मली इसमें घूमना चाहिए वो कितना ज़दा लगबा 80 degree का सब इसका जुकाव एंगल नेप्चुन नेप्चुन के आर्फा प्लानेट है और इसका temperature में surface low होगा यह तो पता है यह sun से बहुत दूर है तो यह low ही होगा यह भी लगवा Uranus के similar है उसका जुड़वा इसको कह सकते है ठीक है तो अर्थ वेनस और अर्थ को अपना जुड़वा कहा गया है इधर आपका Uranus और नेप्चुन को जुड़वा तो जितने भी जोवेन प्लानेट तो उसमें सब में rings है किसी में rings दिखते है Saturn में काफी जादा दिखता है Neptune में थोड़ा सा वोर्थ क्यूंकि बहुत दूर का planet है तो उसको देखना थोड़ा सा difficult है ठीक है चलिए अभी देखते हैं अब लोग Pluto Pluto जो है वो क्या है वो planet नहीं नहीं है क्योंकि International Astronomical Union द्वारा इसको planet acceptance से मना कर दिया है उनके द्वारा यह कहना है यह देखे अगर 24-26 में उनका meeting हुआ था उसमें वो लोग डिकलेर कर दिया कि Pluto अभी planet नहीं है तो क्यों नहीं है दोस्तों क्योंकि देखिए उसमें अब का अगर देखें तो कुछ उस अभी नहीं दिया है रिजन है कि उसका axis ओवरलैप करता है उसका orbit है वो ओवरलैप करता है यह तो पहला रिजन है ठीक है और Pluto it's married mentioning here that Pluto has been holding the planetary status since 1930, 1930 से Pluto का status दिया गया था प्लानेट का बट अभी planets 9 to 8 हो गया है अभी Pluto को हटाने के बाद अभी membership में total 8 classical planets हैं जोकि Mercury Venus से Neptune तक यह लोग 8 planet है तो प्लुटो को सब planetary status दिया गया था फिर उसको बाद में और उसको द्वार्फ प्लानेट में सामिल कर दिया गया सप्टेमबर 2006 में ठीक है तो प्लुटो का companion satellite था Charon, Nix, Hydra यह सब उतना जरूर नहीं है क्योंकि अभी यह बंद हो गया प्लानेट में है ही प्लुटो जो है आउटरमोस प्लानेट हुआ काता सा सोलर सिस्टम में तो यह कब का बात है 24 अगश्ट 2006 को 2007 फिर सप्टेमबर में अपको प्लुटो को हटा दिया गया एंडन टूटल यह प्लानेट से तो यह कुछ-कुछ डेटा है इसको generally हम नहीं पढ़ेंगे यह क्यों सब चीजियों के बारे में पढ़ेंगे चलिए तब तक आप अपना पढ़ाई बनाए रखिए मिलते हैं फिर all the best